दोस्तों, अगर आप अपने फोन में Photo edit करते हैं ना और आपको Photo edit करना काफी पसंद है तो इस वीडियो के अंदर आज मैं आप सभी को एक ऐसे फोटो एडिटर एप्लीकेशन के बारे में बताने वाला हूं, जिस एप्लीकेशन को आप अपने फोन में यूज करके आप अपनी किसी भी नॉर्मल सी फोटो को सिर्फ एक क्लिक में इतनी बढ़िया तरीके से एडिट कर सकते हैं ना कि जो कोई आपकी उस एडिट की गई फोटो को देखेगा वो देख के पूरी तरह से चौंकेगा भी और आपसे पूछेगा भी कि भाई तूने ये जो फोटो है ना वो किससे एडिट करवाया है या फिर कौन सी एप्लीकेशन से एडिट किया है, इसके बारे में मुझे भी बता दे। दोस्तों, ये जो फोटो एडिटर एप्लीकेशन के बारे में मैं आप सभी को बताने वाला हूं, इस एप्लीकेशन के अंदर आप सभी को हजारों से ज्यादा इफेक्ट देखने को मिल जाते हैं और जब इस एप्लीकेशन को यूज करके आप किसी भी फोटो को एडिट करेंगे तो यहां पर आपको बिल्कुल भी को-, कुछ भी एडिट नहीं करना, कोई भी सेटिंग नहीं करना है। सिंपली इस एप्लीकेशन में आप अपनी फोटो को अपलोड कर दीजिए। उसके बाद ये जो एप्लीकेशन है सिर्फ एक क्लिक के अंदर आप सभी की फोटो को इतनी खूबसूरत तरीके से एडिट करता है कि आपका भी फोटो देख के दिल पूरी तरह से खुश हो जाएगा। तो ऐसे में अगर आप Photo edit करना पसंद करते हैं तो इस एप्लीकेशन को आप अपने फोन में जरूर से ट्राई करिएगा। तो ऐसे में अगर आप जानना चाहते हैं कौन सी एप्लीकेशन है, कहां से आप इसे डाउनलोड करेंगे और डाउनलोड करके कैसे आप इस एप्लीकेशन को यूज करके अपनी फोटो को एडिट करेंगे, ये सब कुछ अगर आप जानना चाहते हैं ना तो चलिए अब करते हैं स्टार्ट विदाउट एनी बकवास। दोस्तों, अपनी किसी भी फोटो को सिर्फ एक क्लिक में बढ़िया से बढ़िया एडिट करने के लिए आप सभी को अपने फोन में इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, ये रही वो एप्लीकेशन। इस एप्लीकेशन का नाम है रिफाइन एडिटर, ठीक है। लिंक जो है आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहां से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। अब डाउनलोड करके जैसे ही आप इस एप्लीकेशन को अपने फोन में ओपन करेंगे तो यहाँ पर ये जो एप्लीकेशन है इस प्रकार से आपके सामने ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके फोन में जितने भी मतलब फोटो आएंगे सारे के सारे यहाँ पर फोटो आ जाते हैं। अब अगर यहाँ पर आपको किसी भी फोल्डर से आपको फोटो यहाँ पर लाना हो तो यहाँ पर ये जो नीचे रिसेंट का ऑप्शन है इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। अब जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आप सभी के फोन में जितने भी फोल्डर हैं वो सारे के सारे फोल्डर यहाँ पर आ जाते हैं। तो जो भी जिस भी फोल्डर से आपको फोटो सेलेक्ट करनी है उस फोल्डर से आप फोटो सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको दिखाने के लिए ये वाला फोटो यहाँ पर सेलेक्ट कर देता हूँ, ठीक है। इसी फोटो को यहाँ पर हम एडिट करने वाले हैं। अब इस फोटो को जैसे ही यहाँ पर मैं सेलेक्ट करूंगा तो यहाँ पर हमारी फोटो आ जाती है। अब इस एप्लीकेशन का यूज करके आप किसी भी फोटो से एक क्लिक में उसके बैकग्राउंड को हटा भी सकते हैं, रिमूव भी कर सकते हैं, चाहे कैसा भी बैकग्राउंड हो, इस एप्लीकेशन की मदद से आप उस बैकग्राउंड को गायब कर सकते हैं। जैसे ये फोटो है, इस फोटो के बैकग्राउंड को अगर मुझे हटाना होगा तो यहाँ पर ये बैकग्राउंड वाला जो ऑप्शन है इसके ऊपर मैं क्लिक कर दूंगा। अब इसके ऊपर जैसे क्लिक करता हूं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस फोटो का जो बैकग्राउंड है वो पूरी तरह से हट चुका है, ठीक है। अब इसके बाद ये जो स्क्रॉल का बटन है इस बटन का यूज करके आप अपने फोटो को मतलब गोरा या फिर थोड़ा सा काला कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर चलिए मैं आपको इस फोटो को एडिट करके दिखा देता हूं। अब यहाँ पर दोस्तों नीचे आप देखेंगे तो यहाँ पर काफी सारे ये वाले ऑप्शन आप सभी के सामने आ जाते हैं। तो यहाँ पर जैसे आप अगर आप सीनरी के ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आप सभी के सामने इस प्रकार के बैकग्राउंड आ जाएंगे, ठीक है।
जिसे आप अपने फोटो में इस तरीके से एडिट कर सकते हैं। तो यहाँ पर जैसे आप किसी भी बैकग्राउंड के ऊपर सिर्फ एक क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके फोटो का जो बैकग्राउंड है एक क्लिक में चेंज हो जाएगा और अपने फोटो को यहाँ पर आप गोरा या फिर काला इस स्क्रॉल बटन की मदद से कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहूंगा, यहाँ पर आपको काफी बढ़िया बढ़िया इफेक्ट देखने को मिल जाते हैं जिसे आप अपने फोटो में सिर्फ एक क्लिक में एडिट कर सकते हैं। यहाँ पर मैं आपको कुछ इफेक्ट दिखा देता हूँ, जैसे ये वाला इफेक्ट आप देख सकते हैं, इसमें हमारी फोटो कितनी बढ़िया लग रही है। इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं लाल वाला जो इफेक्ट है ये भी देखने में कितना बढ़िया लग रहा है। इसी प्रकार से यहाँ पर आपको हजारों से ज्यादा इफेक्ट देखने को मिल जाएंगे जिसमें आप अपने फोटो को सिर्फ एक क्लिक में एडिट कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको हर प्रकार के यहाँ पर आपको बैकग्राउंड देखने को मिल जाएंगे। जो भी बैकग्राउंड आप यहाँ पर लगाना चाहते हैं अपने फोटो में सारे के सारे बैकग्राउंड यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे। तो चलिए जल्दी से यहाँ पर मैं आपको कुछ बैकग्राउंड दिखा देता हूं ताकि आप सभी को थोड़ा सा आइडिया हो जाए कि इस एप्लीकेशन की मदद से आप कैसे कैसे यहाँ पर एडिटिंग कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस प्रकार के भी यहाँ पर आपको काफी सारे बैकग्राउंड वगैरह देखने को मिल जाएंगे। तो चलिए जल्दी से यहाँ पर मैं आपको कुछ बैकग्राउंड दिखा देता हूँ। तो जैसे आप देख सकते हैं इस बैकग्राउंड में मेरी जो फोटो देखने में कितनी बढ़िया लग रही है। अब इस एप्लीकेशन के अंदर यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको हजारों से ज्यादा यहाँ पर बैकग्राउंड देखने को मिल जाते हैं और सारे के सारे जो बैकग्राउंड है काफी कमाल के हैं। अब जिस भी बैकग्राउंड के साथ आप सभी को अपनी फोटो अच्छी लगे उसके साथ आपको सेव करना हो तो ऊपर आप सभी के सामने सेव का बटन दिया गया है। इसके ऊपर जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये जो फोटो आप सभी के फोन में आसानी से सेव भी हो जाएगा। तो उम्मीद करूंगा ये जो एप्लीकेशन है आप सभी को पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर से कर लीजिएगा। Thank you.